नमस्कार दोस्तों, EXAM NEWS में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, मैं आपके लिए DELHI पुलिस से संबंधित बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ। दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, DELHI पुलिस 15000 new upcoming vacancy. जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, DELHI पुलिस में 15000 NEW UPCOMING भर्ती होने वाली है। इसके फॉर्म जल्द ही स्टार्ट हो जाएंगे। दोस्तों, वीडियो देखने से पहले प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। दोस्तों, बेल आइकॉन वाला बटन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सीधा मिल सके। दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में इसकी पूरी जानकारी दूंगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, जैसे ही दोस्तों आप जैसे ही दोस्तों आप क्रोम में जाएंगे या गूगल में जाना है आपको, वहाँ से DELHI पुलिस लिखना है, DELHI पुलिस UPCOMING VACANCY। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा और DELHI पुलिस कांस्टेबल रिक्वायरमेंट 2019 नोटिफिकेशन, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। मैं आपको बता दूं, आपको इस पर क्लिक करना है। मैंने इसको मार्क कर दिया है। आप देखोगे क्लिक करने के बाद ये पेज ओपन होगा। पेज ओपन होने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे जाना है। ये भर्ती है 15,000, इसके फॉर्म अप्लाई होंगे। और जो आपकी DELHI पुलिस की साइट है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने मार्क कर दी है, Delhi police dot N I C dot in है। आप इस पर फॉर्म फिल कर सकते हो। अब मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देता हूँ। जी हाँ, एक बार ध्यान से देखना। इसमें लिखा हुआ है Delhi police constable requirement 2019 apply online now. जी हाँ, जो मैं इसके बारे में जानकारी देने से पहले आपको बताता हूँ, इसमें अभी जो DELHI पुलिस में लास्ट भर्ती हुई थी उसमें आपकी छियालीस सौ उनहत्तर वैकेंसी थी, वो अभी क्लियर हुई है जस्ट 2018 में। इसमें एएसआई की वैकेंसी थी, एसआई की वैकेंसी थी और एक्स सर्विसमैन की भी थी। दोस्तों, जो आपकी नई वाली भर्ती है ये जस्ट स्टार्ट होने वाली है। जैसे कि इसमें लिखा हुआ है, आप देख पाओगे, get Delhi police constable vacancy 2019 online application as it is available here so just, मतलब शीघ्र ही स्टार्ट होने वाली है। शीघ्र का मतलब ये कि जैसे ही आचार संहिता ख़त्म हो गई आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। दोस्तों, इस भर्ती में सबसे बड़ी बात यह है कि आपकी इसमें जो आपकी एज है जनरल कैटेगरी के लिए वो 18 से 25 कर दी गई है। पहले जनरल कैटेगरी के लिए 21 होती थी एज, अब इसको ज़्यादा कर दिया गया। और सबसे बड़ी बात यह कि इसमें आपके पास लाइसेंस होना चाहिए, लाइसेंस होना चाहिए कि, और वो भी 3 महीने पुराना होना चाहिए। दोस्तों, अगर किसी के पास लाइसेंस नहीं है तो वे फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे और वो भर्ती से वंचित रह जाएंगे। इसलिए मैं आपसे विनती करता हूँ, अपना लाइसेंस बनवा लें और हो सके तो जितनी जल्दी से अपने लाइसेंस के लिए अप्लाई कर दें। और दोस्तों, इसमें सबसे बड़ी बात है कि ये जो भर्ती होने वाली है 15000 new vacancy, ये आपकी जून में स्टार्ट हो जाएगी। और सबसे बड़ी बात यह कि इसमें अब की बार आपका टेस्ट पहले होगा, ना कि फिजिकल। फिजिकल आपका अब की बार बाद में होगा। दोस्तों, इसमें लड़का लड़की दोनों ही फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। दोस्तों, वीडियो देखने का सभी का दिल से धन्यवाद।